स्री सिवाय नमस्तू भ्यम दर्सकों साल में आने वाली सभी अमोस्या तिथियों का खास महत्व है लेकिन सास्त्रों के माने तो सोमोती अमोस्या बहुत दुरलब मानी जाती है इसलिए इसका महत्व आन्य अमोस्या तिथियों से अधिक होता है सोमोर के दिन पढ़ने वाली अमोस्या तिथी सोमोती अमोस्या होती है इस दिन पवित्र नदियों में स्नान दान का विशेश महत्व है इस दिन सुहागिन महिलाएं पती के लंबी उम्र के लिए बरत रखती है और पीपल के पेड़ की परिक्रमा करती है जोतिस में कुछ ऐसे दान बताए गए हैं जिन्हें सोमोतिय मौशय के दिन करने से पित्रों का आशिरवात प्राप्त होता है दर्सकों आज की इस वीडियो में हम जानेंगी कि सल 2023 में सोमोतिय मौशय कब है सोमोतिय मौशय के दिन ब्रह्म मौशय में उठकर सभी कामों से निवरित्त होकर इस दिन गंगा जी में इस नान का अधिक महत्व है इसलिए संभवा हो तो गंगा इसनान करें नहीं तो घर पर ही नहाने के पानी में थोड़ा सा गंगा जल डालकर इसनान कर ले इसके बाद भगवान सूर्य को अर्गदे आज के दिन सिव पारवती भगवान बिष्णू और पीपल के बिच की पूजा करना चाहिए पूजा के बाद अपनी योगता अनुसार दान करें अमोस्या के दिन पित्रों की सांती के लिए तरपन स्राद आधी भी कर सकते हैं साल 2023 में सोमोती अमोस्या 17 जुलाई 2023 दिन सोमोर को है वहीं सुर्योदय का समय होगा सुबह के 5 बचकर 34 मिनट पर और सुर्यास्त होगा 7 बचकर 20 मिनट पर वहीं सुर्योदय के दिन पित्रों के लिए वस्त्रों का दान करने से पित्रों का आशिर्वाद प्राप्त होता है अमोस्या के दिन भूखे को भोजन कराना चाहिए जो रुत्मन को तील के लड़ू तेल अनाच का दान करने से पित्र प्रसंद होते हैं इस दिन मचलियों को आटे की गोलियां बना कर खिलानी चाहिए पित्रों को प्रसंद करने के लिए अमोस्या के दिन चंद्रमा से जूड या चावल का दान कर सकते हैं इस दान से लाराज फितर भी प्रसंद होते हैं और उनका आशिरवाध आपको प्राप्त होता है तो द रसको वीडियो पसंद आने पर मेरी चैनल इंडिया नो इसे क्राइब कर ले और वीडियो को जितना ज़िपन लाइक आप कर लें मिलते हैं अपने नेस्ट वीडियों तब तक के लिए स्री सिवाय नमस्तूब भी हम